Hello friends, thepoliticalmaster में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम CBSE class 12th board exam से संबंधित सभी जो डाउट्स हैं विद्यार्थियों को, उन सभी डाउट्स को क्लियर करने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो को एंड तक देखें, पूरा देखें और वीडियो को शेयर करते लाइक करते हमारे चैनल thepoliticalmaster को जरूर सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आज के प्रश्न लेते हैं कि जो दो याचिकाकर्ताओं ने याचिका डाली थी Supreme Court में एग्ज़ाम को, एक, एक याचिकाकर्ता ने यानी जो ममता शर्मा वकील हैं उन्होंने याचिका डाली थी कि एग्ज़ाम को कैंसिल कर दिया जाए क्योंकि अभी हमारे हालात इतने अच्छे नहीं कि एग्ज़ाम को लिया जा सके। और दूसरे याचिकाकर्ता ने जो याचिका डाली थी कि एग्ज़ाम को कैंसिल नहीं किया जाना चाहिए, एग्ज़ाम को किया जाना चाहिए, एग्ज़ाम को लिया जाना चाहिए सरकार द्वारा। तो आज कोर्ट में दोनों याचिकाकर्ताओं की याचिका पर सुनवाई की गई और कोर्ट ने इन याचिकाकर्ताओं की जो सुनवाई जो निर्णय लिया गया उस फैसले को अपने पास सुरक्षित रख लिया गया है, सुरक्षित रख लिया है और उस पर जो निर्णय कोर्ट फैसला जो है 3 जून को सुनाएगा। तो अभी तक ये देखा जाए तो Supreme Court में जो या-, दायर याचिका की, की गई थी उसका यह फैसला रहा है हमारे सामने। दूसरी बात दोस्तों, जो आज मीटिंग की गई थी सुबह, जो, अ, रमेश पोखरियाल निशंक जी द्वारा जो शिक्षा मंत्री थे हमारे, हमारे सॉरी हमारे शिक्षा मंत्री हैं, उनके द्वारा जो मीटिंग ली गई थी उस मीटिंग में जो फैसला लिया गया था उसमें कुछ, अ, एजुकेशन एक्सपर्ट शामिल थे और कुछ और भी संस्थानों के लोग शामिल थे। उनके द्वारा जो फैसला लिया गया उनके अनुसार जो है परीक्षा को कैंसिल नहीं किया जाना चाहिए, यानी परीक्षा जो है कैंसिल नहीं हो जानी, परीक्षा को कैंसिल नहीं किया जाना चाहिए। और एक्सपर्ट्स के मानना है कि डिजिटल माध्यम का प्रयोग यानी ऑनलाइन का ऑनलाइन परीक्षा की जानी चाहिए ताकि विद्यार्थी सुरक्षित रूप से अपने घर में बैठकर परीक्षा दे सके। और दूसरी तरफ वहीं कुछ और भी विशेषज्ञ ये मान रहे थे कि जो परीक्षा है अ, कुछ, अ, परीक्षा हर हाल में लेनी चाहिए, भले ही परीक्षा के लिए 1 महीने और 2 महीने का इंतजार करना क्यों ना पड़े, क्योंकि जो क्लास ट्वेल्थ के एग्ज़ाम होती है दोस्तों वो हमारे हायर एजुकेशन का आधार भी बनती है। और वहीं कुछ का ये भी मानना है कि बोर्ड परीक्षा के बिना जो छात्र जो है पढ़ाई को लेकर गंभीरता बिल्कुल भी नहीं ले सकते हैं। और मेरा पर्सनल अनुभव है और मेरा पर्सनल राय भी यही है दोस्तों कि क्लास ट्वेल्थ का बोर्ड का एग्ज़ाम हर हाल में लेना चाहिए, क्योंकि अभी तक हमारे देश में जो है कोरोना को लेकर कुछ राज्यों में हालत थोड़ी ख़राब है, लेकिन बहुत से ऐसे राज्य जहाँ पर हालत सुधर रहे हैं। और दिल्ली जैसे राज्य जो हैं, उत्तर प्रदेश जैसे राज्य जो है, वहाँ पर परीक्षा आराम से ली जा सकती है, परीक्षा का आयोजन करवाया जा सकता है cbse बोर्ड एग्ज़ाम में। और जिस आधार पर सभी राज्यों ने अच्छे तरीके से vaccination प्रोग्राम को अंजाम दिया है, उसमें vaccination बच्चों को करवाया है, उसी तरह ही क्लास ट्वेल्थ के एग्ज़ाम को भी आसानी से करवाया जा सकता है। इतना सरकारें हमारी सक्षम है और इतना, इतनी चीज़ें हैं कि हम आसानी से परीक्षा करा सकते हैं। तो दोस्तों, पहली बात तो परीक्षा लेनी चाहिए। दूसरी बात, परीक्षा को कैंसिल करना एकमात्र सॉल्यूशन नहीं है, क्योंकि क्लास ट्वेल्थ की परीक्षा ही हमारे फ्यूचर का, जीवन का दिशा और दशा तय करने वाली होती है। ठीक है, इसके अलावा cbsE ने दोस्तों परीक्षा आयोजित करने के लिए दो विकल्प दिए थे, यानी जो 23 मई को जो मीटिंग हुई थी राजनाथ सिंह की अध्यक्षता में, उस मीटिंग के दौरान cbsE ने दो अपने विकल्प सुझाए थे परीक्षा को लेकर। उसमें पहला विकल्प यह था कि नोटिफाइड सेंटर्स पर 19 प्रमुख विषयों के लिए, के लिए रेगुलर परीक्षा का आयोजन करना।
ठीक है, जैसे math, science, political science, history, geography, इस, इस ऐसे संबंधित उन्नीस विषयों को लेकर परीक्षा का आयोजन रेगुलर बेस पे करना। दूसरा विकल्प उन्होंने ये दिया था कि संबंधित स्कूलों में शॉर्ट ड्यूरेशन यानी जो परीक्षा की जो अवधि तीन घंटे होती थी उस तीन घंटे से कम कर नब्बे मिनट कर दिया जाए और परीक्षा का आयोजन दोस्तों पंद्रह जुलाई से लेकर छब्बीस अगस्त के बीच किया जाना था और रिजल्ट जो है एक सितंबर तक घोषित कर दिया जाए। ये दो सुझाव थे किसके, CBSE के तेईस मई वाले मीटिंग में। अब इन्हीं संबंधित मीटिंग के आधार पर अन्य राज्यों ने भी सरकार को अपने निर्णय सौंप दिए थे और उसमें अधिकतर जो राज्य हैं दोस्तों वो नब्बे मिनट वाली परीक्षा पर हामी थे, यानी दूसरे ऑप्शन पे कि जो परीक्षा है का आयोजन किया जाना चाहिए स्कूलों में ही, यानी सेल्फ सेंटर में ही, और वो परीक्षा ऑब्जेक्टिव माध्यम से हो और परीक्षा की जो समय अवधि है वो तीन घंटे से घटाकर नब्बे मिनट कर देनी चाहिए। इससे बच्चे कम समय में परीक्षा भी कर लेंगे और संक्रमण से संक्रमण का खतरा भी बहुत कम होगा। क्योंकि दोस्तों हर राज्यों में देखा जाए तो जैसे दिल्ली जैसे राज्य में तो अमूमन चालीस से पैंतालीस परसेंट लोगों का वैक्सीनेशन हो ही चुका है और बाकी वैक्सीनेशन जारी ही है। और दूसरी बात दोस्तों, कुछ जैसे दिल्ली जैसे राज्य कहना कि पहले वैक्सीनेशन कर देना चाहिए फिर एग्ज़ाम ले जाने चाहिए, ये भी बहुत अच्छी बात है दोस्तों। अगर वैक्सीनेशन कर दिया जाए तो वेल एंड गुड, बच्चे बिना किसी डर के परीक्षा दे सकते हैं, लेकिन वैक्सीनेशन ना करने की वजह से परीक्षा टाली जाए ऐसा संभव नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये कोई सोल्यूशन नहीं है। क्योंकि बारहवीं की परीक्षा, बारहवीं की जो परीक्षा दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही मायने रखती है, क्योंकि छात्र इसके लिए अपने पूरे बारह साल देता है, इसी के लिए मेहनत करता है, ठीक है। अगले आज और आज जिस मीटिंग में दोस्तों शिक्षा मंत्रालय ने जो अपने निर्णय लिए थे, इस मीटिंग में आज की जो मीटिंग में शिक्षा मंत्रालय द्वारा जो फैसले लिए गए थे कि परीक्षा के तीन विकल्प हो सकते हैं। और प्लान ए क्या था उनका कि सरकार जो है बारहवीं की परीक्षा सिर्फ मुख्य विषयों के लिए आयोजित करेगी, इनमें साइंस, कॉमर्स और आर्ट्स के केवल तीन मुख्य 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 विषयों की परीक्षा होगी। इसके बाद रिजल्ट तैयार करने के लिए जो है बच्चे जो है विषयों के लिए मार्किंग का फार्मूला मुख्य विषयों की परीक्षा के नंबरों के आधार पर लिया जाएगा, यानी जो चार विषयों की परीक्षा होगी उन पे उन परीक्षा में जितने नंबर आएंगे उन्हीं नंबरों के आधार पर बाकी बचे हुए दो सब्जेक्ट में नंबर दिए जाएंगे। इस आधार पर पहला प्लान ये हमारे शिक्षा मंत्रालय ने CBSE के द्वारा तैयार किया था, ये प्लान ये था। प्लान बी में कहा गया था कि सीबीएसई बोर्ड इन मुख्य विषयों की परीक्षा 30 मिनट की परीक्षा कराकर मूल्यांकन करेगा, यानी परीक्षा जो है 90 मिनट के अलावा भी 30 मिनट वाला भी फॉर्मूला दिया गया था कि परीक्षा जो है 30 मिनट की हो और इन 30 मिनट में केवल ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पूछे जाए और उसी आधार पर बच्चों का मूल्यांकन किया जाए। ये दूसरा प्लान था। प्लान तीसरा था दोस्तों कि अगर कोरोना की स्थिति बिगड़ जाती स्थिति बिगड़ जाती है तो क्लास नाइन्थ, टेंथ और एलेवेंथ तीन सालों के आधार पर बच्चों के इंटरनल असेसमेंट करें और उन्हें इसी के आधार पर मार्क्स दिया जाए और उसे उन्हें बच्चों को पास कर दिया जाए, क्योंकि अगर कोरोना की स्थिति बिगड़ती है तो ये तीसरा ऑप्शन था। ये स्थिति खराब होने पर ये ऑप्शन दिया गया था। खैर, तीसरे विकल्प के लिए कोई भी राज्य तैयार नहीं था दोस्तों आज की मीटिंग में। और जो फैसला इस मीटिंग में लिया गया था अभी तक दोस्तों मैं बता दूं आपको, उसमें यही फैसला लिया गया था कि जो एग्ज़ाम होगा दोस्तों वो 25 जुलाई से लेकर 16 अगस्त तक की डेट रखी गई थी CBSE द्वारा कि 25 जुलाई से लेकर 16 अगस्त तक एग्ज़ाम की प्रक्रिया को शुरू किया जाएगा। इस दौरान एग्ज़ाम ले लिए जाएंगे और सितंबर तक जो है बच्चों के जो रिजल्ट घोषित कर दिए जाएंगे। और अभी भी मीटिंग चल रही है, हो सकता है कल तक या आज रात में ही कुछ फैसला ले लिया जाए एग्ज़ाम की तिथि को लेकर। लेकिन हमें ये जानकारी रखनी दोस्तों, हमें पता होना चाहिए एग्ज़ाम होंगे, एग्ज़ाम कैंसिल नहीं होंगे, क्योंकि 99% जो संस्थान है दोस्तों एग्ज़ाम को लेकर पूरी तरीके से तैयारी कर चुकी है। तो आपको भी इसी आधार पर तैयार रहना है, एग्ज़ाम को लेकर परीक्षा पढ़ाई करनी है दोस्तों। दूस-, दूसरी बात देखें तो Arvind Kejriwal जी ने भी एक tweet किया है कि 12वीं की परीक्षा को लेकर बच्चे और पेरेंट्स काफ़ी चिंतित हैं, वे चाहते हैं कि बिना vaccination 12वीं की परीक्षा नहीं होनी चाहिए। दोस्तों मुझे तो नहीं पता, क्योंकि मैंने जितने भी अभी छात्रों से बात किया, किसी भी छात्र ने, इवन सिंगल छात्र ने भी नहीं कहा कि परीक्षा रद्द होनी चाहिए। हर छात्र परीक्षा देने की पूरी तरीके से तैयार है, क्योंकि दोस्तों असेसमेंट के आधार पर, एक्सटर्नल नंबर के आधार पर बच्चे बिल्कुल भी तैयार नहीं हैं। क्योंकि जो बच्चे दसवीं में पढ़ रहे, दसवीं में अच्छी तरह से नहीं पढ़ रहे थे, उन्होंने ग्यारहवीं में पढ़ाई करी, बारहवीं में पढ़ाई करी, राइट। कोई बच्चे ने ग्यारहवीं में सही से नहीं पढ़ा तो उसने ग्यारहवीं में अगर ढंग से नहीं पढ़ा तो उसने बारहवीं में बहुत अच्छी पढ़ाई की, क्योंकि कोरोना काल के दौरान उसे पढ़ने का बहुत समय मिला है और इस दौरान उसने अपने सभी गलतियों पर, सभी कम-, सभी कमियों पर, आ, कमियों पर पार पाया और अपने कमज़ोर सब्जेक्ट, जिस, जिस सब्जेक्ट में वो कमज़ोर थे उस पर उन्होंने अच्छे पकड़, पकड़ बनाई और आज वो परीक्षा को लेकर पूरी तरीके से तैयार हैं। मुझे बिल्कुल भी नहीं समझ में आ रहा है कि हैशटैग कैंपेन चला रहा है कि 1 लाख बच्चे ने मैसेज कर दिया है कैंसिल एग्जामिनेशन पर। ये पता नहीं आंकड़े कहाँ से लिए जा रहे हैं, किस आधार पर लिए जा रहे हैं, बिल्कुल मुझे नहीं। लेकिन मैंने अभी तक कम से कम दोस्तों 300 से 400 छात्रों से बात कर ली है। ये सभी जो छात्र हैं सभी परीक्षा को लेकर पूरी तरीके से तैयार हैं। वो चाहते हैं कि परीक्षा हम देने के लिए पूरी तैयार हैं और सरकार दोस्तों जल्द से जल्द निर्णय ले, क्योंकि निर्णय जितना देर होगा, निर्णय में लेने में जितनी देर होगी, बच्चों का मानसिक संतुलन उतना ही ख़राब होगा, उनके, वो उनकी मनोवैज्ञानिक स्थिति बहुत ख़राब हो जाएगी। तो हमारे देश दोस्तों इतना बड़ा, हर बड़े से बड़ा फैसला हम चुटकियों भर में ले लेते हैं, लेकिन एक परीक्षा को लेकर हम इतने दिन से टाल मटोल कर रहे हैं। मुझे इसमें कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है। दोस्तों आपकी क्या राय है, आप क्या समझते हैं परीक्षा को लेकर और इतना समय क्यों लिया जा रहा है निर्णय को लेकर, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कर दीजिए और हमारे चैनल thepoliticalmaster को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद, जय हिंद।